सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूस चानल को और बेल आइकन को दबाएगे लेटेस्ट न्यूस सबसे पहले पाने के लिए ब्रावो ने अंतिम 11 गेंदों पर ताबर तोड 49 रन बटोर कर मुंबई इंडियन से मैच छीर लिया धोनी की टीम CSK के लिए उन्होंने बाजी ही पलटी इस मैच में धोनी के ब्रावो ने अन्होनी को होनी कर दिखाया है एक गेंद पहले महस एक विकेट से मिली ये रोमान्चक जीत आइपिल प्रेमियों को लंबे समय तक किया तहेगी आठ विकेट गिर चुके थे CSK को अठारा गेंद पर बनाने थे 47 रन जीत के लिए लक्षय था 166 रन 17 ओवर के बाद CSK हताश और निराज था उसके अब तक आठ विकेट गिर चुके थे स्कोर बोर्ड पर सिर्फ 119 रन थे यानि 47 रन चाहिए थे 18 गेंदों पर 18 ओवर में 5 गेंदों पर ब्रावो ने बटो रे 19 रन 18 ओवर की पहली गें मैक लेगन ने ताहिर को डाली जिन्होंने एक रन चुरा कर ब्रावो को स्ट्राइक थमा दी ब्रावो ने लगातार दो चक्के, दो रन और एक चोका लिया आखरी गेंद पर एक रन लेते हुए ब्रावो ने अगले ओवर के लिए स्ट्राइक भी अपने हातों में रख ली यानि ब्रावो ने 5 गेंदों पर 19 रन लिये और इस ओवर में कुल 20 रन बने 19 वे ओवर में आउट होने से पहले ब्रावो ने लिये 20 रन अब बाकी थे महस 2 ओवर यानि 12 रन रन चाहिए थे 27 ब्रावो ने बुमरा की लगातार दो गेंदों पर दो चक्के जड़ कर मैच को बेहत रोमांचक बना दिया अब 10 गेंदों पर बनाने थे 15 रन अगली गेंद पर एक रन को ब्रावो ने सिल्डर पर दबाव बनाते हुए दो रन में बदल डाला मगर उसके बाद की गेंद बुमरा ने शानदार यार कर डाली गेंद विकट को छूबी गई लेकिन गिल्ली नहीं उड़ी बाल बाल बचे ब्रावो कोई रन नहीं बना मगर अगली गेंद पर ब्रावो ने उड़ा दिया छक्का अब 7 गेंदों पर चाहिए थे 7 रन मगर ओवर की आखरी गेंद पर ब्रावो कप्तार रोहित शर्मा को कैश थमा बैठे पाँच गेंदों में 7 रनों की आसान चुनोती केदार जाधव ने पूरी की आखरी ओवर में यानि 5 गेंदों पर बनाने थे 7 रन विकेट पर आए केदार जाधव जो पहले से ही चोटिल थे पहले की 3 गेंद बिना रन के गई अब तीन गेंदों पर बनाने थे साथ रन शोथी गेंद को केदार जाधव ने बहतरीन पोजिशनिंग रखते हुए शांदार शोट लेक साइड में विकेट के पीछे खेला और सीधा छक्का अब मैच CSK की मुठी में आ चुका था स्कॉर बराबर एक गेंद पहले शांदार चोके से मिली जी दो गेंदों पर चाहिए थे सिर्फ एक रन लेकिन केदार ने एक गेंद रहते ही चोका जड़ते हुए अपनी टीम को लक्षे से तीम रन आगे पहुचाते हुए शांदार चीत दिला दी अगर आप IPL के फैन हैं और IPL 2018 की टीम्स और उनसे जुड़ी हरताजा और मज़ेदार खबर सबसे पहले पाना चाते हैं तो जुड़े रहे हमारे साथ क्योंकि आपको IPL 2018 से जुड़ी हरताजा और मज़ेदार खबर सबसे पहले यही मिलेगी अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपनी व्यूजर में कमेंट करके ज़रूर बताएं डेली टर्णिंग न्यूज की रिपोर्ट सबस्क्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंटरस्टिंग न्यूज के लिए